हेलो स्टूडेंट, मैं रमाकांत स्वागत करता हूं एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम उड़ान बैच के अंतर्गत क्लास नाइन्थ का गणित का पार्ट नंबर टू, गणित में जो चैप्टर चल रहा था वर्ग तथा वर्गमूल, इसको डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि आपके बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि दूसरा लेक्चर लाइए। देखिए, मैं क्लास लाता हूँ लेकिन आप लोग पूरा वॉच नहीं करते हैं, इसलिए मुझे क्लास लाने में थोड़ी सी हिचकिचाहट होती है कि आप लोग पूरा क्लास नहीं देखते हैं और ना ही अपने दोस्तों के पास शेयर करते हैं। तो आज का क्लास उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे से पूरा देखेंगे। आज के जितने भी क्वेश्चन हैं सब ट्रिक बेस पे हैं, तो अपने दोस्तों के पास भी शेयर करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा। अगर जो चैनल पर आप लोग पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, ये दिया गया है कुछ कंडीशन, अगर जो किसी संख्या के अंत में दो, तीन, सात, आठ मतलब ये संख्याएं दिख रही हैं तो उनका स्क्वायर रूट नहीं निकाला जा सकता है। ठीक है, कुछ बच्चे कह रहे थे कि इंग्लिश में भी लाइए, तो हम जो वर्ड होंगे उनको इंग्लिश में बोल दिया करेंगे और कुछ वर्ड को लिख कर भी लाए हैं, इंग्लिश में पीपीटी भी तैयार किए हैं। ठीक है, तो इंग्लिश वाले भी बच्चे पढ़ सकते हैं और हिंदी वाले बच्चे को अंग्रेजी जानना ज़रूरी भी है, तो उनके लिए भी फ़ायदा रहेगा। देखिए, अगर जो किसी संख्या के अंत में दो, तीन, सात और आठ दिए गए हों तो उनका हम स्क्वायर रूट नहीं निकाल सकते हैं। जैसे स्क्वायर रूट का मतलब उनका वर्गमूल नहीं निकाल सकते हैं। जैसे कि वही संख्या दिया गया है बाईस, ठीक है, तो इसको हम वर्गमूल से बाहर नहीं निकाल सकते हैं। ठीक है, बाईस का वर्गमूल कभी निकलता है? नहीं निकलता है ना। इसी प्रकार से और कोई संख्या देख सकते हैं, जैसे लिख लें हम तिरासी, ठीक है, इसके लास्ट में कितना तीन दिया गया है, तो देखिए तीन आया है तो तीन का हम नहीं निकाल सकते हैं। इसी प्रकार से सात भी जिसके लास्ट में रहेगा, आठ भी जिसके लास्ट में रहेगा, उनका हम वर्गमूल यानी कि स्क्वायर रूट नहीं निकाल सकते हैं। ये वर्ड आप लोग को लिख लीजिए, याद कर लीजिए, स्क्रीनशॉट कर लीजिए, जो मर्जी वो कर लीजिए। देखिए, ये क्वेश्चन तो नहीं आएगा कि किसका निकाल सकते हैं किसका नहीं, लेकिन से एग्जाम में ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि इससे आगे क्वेश्चन बढ़ते हैं। जैसे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए ये सब ज़रूरी रहता कहीं कहीं पर, तो इसको जानना ज़रूरी है। ये नहीं कि पूछ लेगा कि कौन कौन सी संख्या के लास्ट में दिया गया है तो उसका वर्गमूल निकाल सकते हैं या नहीं, ऐसा कुछ नहीं पूछा जाएगा। बस ये क्वेश्चन सॉल्व करते समय आपको इसका बेनिफिट मिलेगा, जाने रहेंगे तो। ठीक है, इसके बाद में देख ले हम लोग आगे हम पढ़ते हैं पाइथागोरियन ट्रिपल। ठीक है, यानी कि पाइथागोरस त्रिएक। पाइथागोरस त्रिएक क्या होता है, जैसे देख लेते हैं हम, ऐसे कोई त्रिभुज दिया गया है, ठीक है, त्रिभुज को क्या कहते हैं, ट्रायंगल। ठीक है, इसको हम मान लेते हैं ए, बी और सी। ठीक है, ये दिया गया है। अगर जो आप लोग पाइथागोरस त्रिएक पढ़े हैं तो उसमें क्या बताया जाता है, जो कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है वो क्या होता है, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। ठीक है, यानी कि आधार को क्या बोलते हैं, बेस बोलते हैं, और लंब को क्या बोलते हैं, हाइपोटेनियस बोलते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर बी सी का स्क्वायर, फार्मूला अगर जो देखा जाए आप लोग जानते भी होंगे, बी सी का स्क्वायर बराबर होता है ए बी का स्क्वायर प्लस कौन सा हो जाएगा ए सी का स्क्वायर, ठीक है। यानी कि अगर जो ये भुजा नीचे वाली दी गई है आधार जिसको बेस बोलते हैं, ये दिया गया है पाँच, ठीक है। उसके बाद में इधर दिया गया है ये पाँच नहीं, इसको कुछ और मानिए ताकि त्रिक बने, ये दिया गया है मान लेते तीन और ये दिया गया है चार, तो इसका हम इस फार्मूले से मान ज्ञात कर सकते हैं। इसका मान कितना आएगा ये हम ज्ञात कर लेते हैं। इसे देखिए कैसे ज्ञात होगा। देखिए ए बी का मान कितना दिया गया है, तीन दिया गया है, तो तीन का स्क्वायर कर दीजिए, तीन लिखिए, उसके बाद में इसका स्क्वायर, उसके बाद में प्लस में ए सी का स्क्वायर यानी कि चार का स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि तीन त्रिक का नौ, उसके बाद में चार चौक का सोलह, ठीक है, यहाँ रहेगा सोलह, तो सोलह चार बीस पाँच पच्चीस कितना हो जाएगा पच्चीस, और पच्चीस को जब अंडर रूट से बाहर निकालेंगे तो कितना हो जाएगा पाँच, ठीक है। यानी कि बी सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पाँच आएगी, और बी सी स्क्वायर यहाँ अगर जो रहेगा तो कितना रहेगा, ये पच्चीस रहेगा। इस तरह से इसका मान ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। अगर जो दो दिया गया है, ये दोनों दिए गए थे, उसके आधार पर हम तीसरा ये ज्ञात किए हैं। लेकिन से अगर जो एक कोई दिया गया हो, जैसे ये दिया गया हो, चार दिया है, उसके बाद में हम इन दोनों का मान कैसे ज्ञात करेंगे, इसको हम ट्रिक से जानेंगे अभी थोड़ी देर में। तो ये आप लोग तो हल्का फुल्का इसके बारे में तो जानते ही होंगे, जो हमने ये बताया है कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, ये फार्मूला अगर जो आप लोग नहीं जानते हैं तो ये जो दिया गया है फार्मूला इसको नोट कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद में इस तरह से फिगर भी बना लीजिएगा ताकि बढ़िया समझ में आ जाए। बी सी का स्क्वायर बराबर होता है ए बी का स्क्वायर प्लस ए सी का स्क्वायर, ठीक है। अब चलिए हम आगे देखते हैं। यहाँ दिया गया है विषम संख्या, ठीक है, विषम संख्या और सम संख्या। देखिए अगर जो कोई संख्या दी गई हो, या तो विषम होगी या सम होगी, या तो सम को क्या कहते हैं, सम संख्या को बोलते हैं इवन नंबर, ठीक है, और विषम को क्या बोलते हैं, ऑड नंबर, ठीक है। तो सबसे पहले हम ऑड वाले के बारे में जानेंगे, ठीक है। ऑड नंबर किसे बोलते हैं, जैसे दिया गया हो एक, एक, तीन, पाँच, सात, ठीक है, इस तरह से जो संख्याएं दी रहती हैं उनको क्या हम बोलते हैं, ऑड नंबर बोलते हैं, ठीक है। अगर जो कोई संख्या दिया गया है एक, तीन, पाँच, सात, इस तरह से दिया गया है, उसके बाद में पूछा इसका ट्रिक क्या होगा, तो इसको हम क्या करते हैं, ट्रिक के साथ में याद करते हैं, और जिससे हमें कम टाइम में उसका बेनिफिट मिल जाता है। जैसे अगर जो दिया गया है किसी तीन दिया गया है, एन बराबर तीन, यानी कि कोई संख्या दिया गया है तीन, उसके बाद में पूछा गया है इसका दो तिर्यक और कौन कौन सा हो सकता है, तो इसको जो तीन दिया गया है इसको हम मान लेंगे एन, उसके बाद में फार्मूले पे सॉल्व करेंगे इसका दो तिर्यक और कौन कौन से हो जाएंगे, एक हो जाएगा N square minus one by two, उसके बाद में एक वाला कितना हो जाता है N square plus one by two, ठीक है। एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये तीन हो जाएगी, तो तीन का स्क्वायर कर दीजिए, तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ, उसके बाद में माइनस एक बटे में दो, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, नौ में से एक घटाएंगे आठ, और आठ बटे दो जब सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, ये चार आएगा, ठीक है। ये कितना लिखा, आठ बटे दो लिखा गया है, ठीक है। इसी प्रकार हम इधर वाला देख लेते हैं, जैसे ये दिया गया था एन स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। तो एन स्क्वायर यानी कि तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ, उसके बाद में plus one divided by two, ठीक है। नौ एक कितना हो जाएगा दस, बटे में कितना दो यानी कि पाँच। यानी कि अगर जो कोई तिर्यक दिया गया है एन बराबर कितना दिया गया है तीन, तो अगले उसके जो और दो होंगे कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा चार और एक कितना हो जाएगा पाँच, ठीक है। अभी हम थोड़ी देर पहले ज्ञात किए हैं, यहाँ आप देख भी सकते हैं कि देखिए एक दिया गया था तीन चार पाँच किस तरह से आए हैं। अगर जो एक दिया हो तो इस तरह से हम ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा हम और एक दो एग्जाम्पल इसका देख लेते हैं। हम्म, इधर देख लीजिए थोड़ा सा, जैसे हम मान लेते हैं एन बराबर पाँच, ठीक है। एन बराबर पाँच पर चेक करेंगे तो अभी यही तीन और चार आएंगे। देखते हैं हम इसको भी देख लेते हैं। चलिए एन बराबर कितना पाँच ले रहे हैं, ठीक है। तो पहला वाला क्या होता है, n square plus one by two, ठीक है। एन की वैल्यू कितनी दी गई है पाँच, तो पाँच का स्क्वायर कर दीजिए, इसे पाँच लिखिए, उसके बाद में इसका स्क्वायर प्लस वन और डिवाइडेड बाई टू, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा ये पाँच पच्चीस, उसके बाद में प्लस वन और डिवाइडेड बाई टू, यानी कि पच्चीस और एक कितना हो जाएगा छब्बीस, छब्बीस बटे दो कितना होता है तेरह दुना छब्बीस होता है, यानी कि हो जाएगा तेरह, ठीक है। यानी कि एक पाँच दिया गया था तो एक तेरह आ गया। इसके बाद में हम एक और जो दिया होता है उसको भी ज्ञात कर लेते हैं। वो क्या होता है, n square minus one by two, ठीक है। एन स्क्वायर की वैल्यू अभी ज्ञात किए हैं कितना है, पच्चीस आया है, पच्चीस माइनस एक और बटे में कितना हो जाएगा दो, यानी कि पच्चीस में से एक घटाएंगे तो कितना हो जाएगा चौबीस बटे में दो, यानी कि कितना हो जाएगा बारह, ठीक है। इस तरह से दिए रहेंगे आपको तिर्यक, कोई सम हो या विषम हो तो उसका हम ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। अभी तो हम केवल विषम वाला बताए हैं, अभी सम वाला बताएंगे तो और भी आपका एकदम मक्खन हो जाएगा, पूरा एकदम बढ़िया समझ में आ जाएगा। आज का ये वीडियो ट्रिक बेस पे है, तो इसको आप लोग कोशिश करिएगा कि दो बार देख लीजिएगा आप लोग। एक बार में तो मुझे नहीं लगता कि आप लोग को पूरा पूरा क्लियर हो जाएगा, लेकिन से अगर जो आपको पचास परसेंट भी पहली बार में समझ में आता है तो अगली बार हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा, ठीक है। और इसका रिवीजन भी करते रहिएगा, क्योंकि ये मैथ है, अगर जो एक बार पर पढ़े उसके बाद में छोड़ दिए तो भूल जाएगा, ठीक है। और वीडियो के लास्ट में जब पूरा क्लास देख लेना तो उसके बाद में कमेंट करके ज़रूर बताना क्लास कैसा रहा, क्योंकि मैं आपका कमेंट पढ़ता हूँ और उन पर लाइक भी करता हूँ। जो देखते होंगे कि आप लोग आपके कमेंट पर लाइक आया है तो वो मैं ही करता हूँ, मुझे अच्छा भी लगता है कमेंट पढ़ के। तो आप लोग कमेंट ज़रूर से ज़रूर करिए, सब विद्यार्थी करेंगे, लाइक करें या ना करें, लेकिन कमेंट सबको करना है क्लास ख़त्म होने के बाद में, पहले नहीं।
इसके बाद में देखिए सम वाला हम देख लेते हैं। विषम वाला मैंने बताया है ना, ये विषम वाला था, अब सम वाला देख लेते हैं। तो सम वाले का फार्मूला भी, ये भी ट्रिक पर होता है, ट्रिक समझिए या फार्मूला समझिए, दोनों एक ही बात होते हैं, ठीक है। जैसे सम कैसे को बोलते हैं, यानी कि सम को बोलते हैं इवन, ठीक है। ये होते हैं दो चार छः आठ, इस तरह से डॉट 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 करके जाते हैं, सम संख्या है। सम विषम का मैंने वीडियो बनाया है, अगर जो आप लोगों ने नहीं देखा आड इवन का तो वो देख लीजिएगा, क्लियर हो जाएगा एकदम से। तो देखिए इसका क्या फार्मूला होता है, अगर जो कोई संख्या दिया गया हो चार, तो उसके बाद में पूछा जाए चार दिया हो, छः दिया हो, आठ दिया हो गया, उसके बाद में दस दिया हो, कोई भी दिया हो, उसके बाद में उसके दो और पाइथागोरन ट्रिपल पूछा जाए तो क्या हो जाएगा, इसको हम देख लेते हैं। इसका फार्मूला क्या होता है, एन जैसे दिया गया है, एन बराबर हमें दिया गया है चार, ठीक है। तो इस कंडीशन में क्या हो जाएगा, पहले करेंगे हम पहला जो ज्ञात करना रहेगा, पहला तो ये दिया ही है, उसके बाद में दूसरा ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले एन बाई टू करेंगे, ठीक है। जब एन बाई टू करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार बटे दो, चार बटे दो का मतलब कितना हो गया दो, ठीक है। यहाँ से ये मिला हमें तिर्यक नहीं मिला, एक तिर्यक ये था। अब इसी के सहारे हम कितना निकालेंगे, दो और निकालेंगे। देखिए ये वाला जो हम बता रहे हैं ट्रिक, ये आपके किसी बुक में और किसी तरह से दिया होगा तो उसको गलत मत समझिएगा, या मेरा पढ़ाया वो गलत मत समझिएगा, दोनों सही हैं, ठीक है। किसी किसी बुक में और तरह से दिया गया है तो उससे कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, इसका जो ट्रिक होता है, एक होता है एन स्क्वायर माइनस वन और एक क्या होता है एन स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। पिछली बार क्या हो रहा था, देखिए पिछली बार केवल प्लस हो रहा था और माइनस हो रहा था, लेकिन बटे में क्या आ जा रहा था, दो आ जा रहा था। और क्या नहीं हुआ था इसमें, हम आधा इसका नहीं किए थे एन का, ठीक है। एन तीन दिया गया था तो तीन पर डायरेक्ट सॉल्व कर देते, लेकिन से यहाँ क्या कर रहे हैं हम, इसका आधा सबसे पहले कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ देखिए आधा किए, उसके बाद में हम एन का मान यहाँ से लेंगे, ठीक है। तो ये यहाँ कितना हो जाएगा, दो का स्क्वायर, उसके बाद में माइनस में एक, तो दो का स्क्वायर कितना होता है चार, उसके बाद में माइनस एक करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा। इसके बाद में प्लस वाला जब सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो का स्क्वायर कितना चार, उसके बाद में प्लस में एक, चार एक पाँच, ठीक है। इस तरह से और भी संख्याएं लेकर के आप सॉल्व कर सकते हैं। अब इसके बाद में हम देख लेते हैं आगे के। देखिए अगर जो दिया गया हो किसी संख्या के अंत में कितना फाइव दिया गया हो, यानी कि पाँच दिया गया हो, तो उसका हम स्क्वायर कैसे ज्ञात करेंगे, यानी कि वर्ग उसका कैसे ज्ञात करेंगे, इसका भी हम ट्रिक बताएंगे। जैसे देखिए पच्चीस दिया गया है, ठीक है। आप लोग पच्चीस इंग्लिश मीडियम वाले पच्चीस वच्चीस तो समझते होंगे ना, इसको भी अंग्रेजी में बोले ट्वेंटी फाइव, अगर जो नहीं समझ में आ रहा है तो बताइएगा, अगली बार हम पूरी क्लास हो सकता है सेपरेट क्लास एकदम बढ़िया से बताएं, ठीक है। इतना तो समझ भी सकते हैं पच्चीस किसको बोलते हैं, ट्वेंटी फाइव किसको बोलते हैं, ठीक है। अगर जो किसी संख्या के अंत में पाँच दिया गया हो, जैसे पच्चीस लिखें तो पाँच इसके अंत में है, एक सौ पैंतीस लिखें इसके अंत में कितना पाँच है, ठीक है, कितना पैंसठ लिखें इसके अंत में पाँच है, ठीक है। तो इस कंडीशन में अगर जो इसका वर्ग ज्ञात करने को पूछे कि इसका वर्ग क्या होगा, तो आप मात्र तीन सेकंड लगेंगे, इसके अलावा आपको टाइम नहीं लगेगा, आप उसका वर्ग ज्ञात कर सकते हैं। जैसे हमने बोला था पच्चीस तक का स्क्वायर ज्ञात कर लेना आप लोग, तो पच्चीस का वर्ग स्क्वायर कितना होता है, कोई बताएगा? जिसको आ रहा है वो कमेंट करके बताएंगे कितना होता है, छः सौ पच्चीस होता है, ठीक है। अगर जो जिसको नहीं याद है वो कैसे करेंगे, इसको हम ट्रिक से अभी देखेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ लिखा गया है कितना, पच्चीस लिखा है, तो ये पाँच जो दिया गया लास्ट में, इसका स्क्वायर कर दीजिए। पाँच का स्क्वायर कितना होता है, पच्चीस, इसको पच्चीस ऐसे लिख दीजिए, ठीक है। उसके बाद में यहाँ कितना दिया गया है, दो दिया गया है, तो दो के नीचे क्या कर दीजिए, एक और बढ़ा दीजिए, दो में एक बढ़ा दीजिए तीन, ठीक है। उसके बाद में इसका इन दोनों का गुणा कर दीजिए, दो तीन छः, यानी कि कितना हो गया छः सौ पच्चीस, ठीक है। यानी कि पच्चीस का जब स्क्वायर करेंगे तो छः सौ पच्चीस हो जाएगा। इस तरह से आप बड़ी से बड़ी संख्या कोई भी लेकर के कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आ, हम बता दे रहे हैं, कोई छोटी संख्या पहले हम ले रहे हैं जिसका आप लोग स्क्वायर जानते हो, ताकि आंसर जांच करने में कोई दिक्कत भी ना हो। जैसे हम ले रहे हैं एक संख्या, कितना ले लें, पैंतीस, ठीक है। पैंतीस का स्क्वायर करना होगा, क्या करेंगे, ये जो लास्ट में दिया गया है इसका स्क्वायर करके लिखेंगे, पच्चम पच्चीस, यहाँ दिया गया है तीन, तो तीन में एक बढ़ा दीजिए, कितना हो जाएगा चार, ठीक है। अब दोनों का गुणा कर दीजिए तो चार तिहाई बारह, यानी कि पैंतीस का स्क्वायर कोई पूछे तो कितना हो जाएगा, बारह पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम और बड़ी बड़ी संख्याएं लेते हैं, ठीक है। इसको हम कर दे रहे हैं साइड यहाँ पर, ठीक है, दिख रहा है ना आप लोग को। इसको भी सॉल्व कर दिए तो इसको भी साइड कर दे रहे हैं। अब हम देखते हैं एक सौ पैंतीस वाले का, ठीक है। एक सौ पैंतीस का जब करना होगा तो क्या करेंगे, लास्ट में कितना दिया गया है, पाँच दिया गया है, तो पाँच का स्क्वायर कर दीजिए, यहाँ लिख दीजिए पच्चीस, ठीक है। उसके बाद में यहाँ लिखा गया है तेरह, तो तेरह में एक बढ़ा देंगे, कितना हो जाएगा चौदह, ठीक है। तेरह का चौदह में गुणा कर देंगे तो जो आएगा वही हम लोग का आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक मिनट रुकिए आप लोग इसको, ठीक है। कितना आया है ये, पच्चीस आया इसका गुणा करने पर, तो इसको हम थोड़ा नीचे करके ला कर रख दे रहे हैं ताकि सही समझ में आ जाएगा। तो ये आया पाँच से चौदह चौदह तीन अट्ठाईस और चौदह तीन कितना होता है बयालीस, यानी कि यहाँ हो जाएगा दो, उसके बाद में कितना हो जाएगा चार, ठीक है। चौदह कम चौदह चार कितना हो जाएगा अट्ठारह, ठीक है। यानी कि एक सौ पैंतीस का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा अट्ठारह दो पच्चीस, ठीक है। ये आएगा एक सौ पैंतीस का स्क्वायर। देखिए आपके लिए हम क्या क्वेश्चन लेकर आए थे एक सौ पाँच, तो इसका स्क्वायर भी करके हम दिखा दे रहे हैं आपको इसका कितना आएगा, ठीक है। तो यहाँ कितना दिया गया है पाँच लास्ट में दिया गया है तो पाँच का स्क्वायर करेंगे पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। दस दिया गया तो दस में एक बढ़ा दीजिए, कितना हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह का गुणा दस में करेंगे तो कितना, ग्यारह के ग्यारह, यानी कि एक जीरो और आ जाएगा, यानी कि ग्यारह जीरो पच्चीस, ठीक है। ये एक सौ पाँच का स्क्वायर होगा। इसी तरह आप लोग पैंसठ का स्क्वायर क्या होगा इसको कमेंट करके बताएंगे आप लोग। अगर जो आप लोग सही बताए तो हम समझ जाएंगे कि आप लोग को क्लास समझ में आ रही है, अदरवाइज मेरे पढ़ाने से कोई फ़ायदा नहीं है। जब तक आपको समझ में नहीं आती है, आप लोग कहते हो डेली क्लास डा-, डालो, डेली, हम डेली क्लास डालेंगे, लेकिन आप लोग इसको शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिए और हमारा भी कुछ इसमें ऐसा लगे कि सब बच्चे पढ़ रहे हैं, थोड़ा हमें भी मोटिवेशन मिले। ऐसा नहीं कि हम पढ़ा दे रहे हैं उसके बाद में कोई क्लास देख नहीं रहा। हम देखें सुबह की क्लास हिंदी पढ़ी है ना, कल सुबह कौन थी क्लास, हिंदी थी, उसमें देखा गया कि आप लोग पूरा क्लास वॉच नहीं कर रहे हैं, देख रहे हैं थोड़ा सा, उसके बाद में स्किप करके चले आ रहे हैं, क्योंकि हम लोग उसको देख सकते हैं कि कौन कितना देखा है। तो आप लोग पूरा क्लास नहीं देखते हैं, ऐसा हमें लग रहा है। पूरा क्लास देखिए ताकि कुछ आपका भी फ़ायदा हो और हमारा पढ़ाने का कोई मतलब निकले, ठीक है। पैंसठ का स्क्वायर क्या होगा इसका आप लोग कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। पैंसठ का वर्ग कितना हो जाएगा, ठीक है। ऐसे लिखेंगे पैंसठ, उसके बाद में यहाँ पर इसका स्क्वायर लिख देंगे कितना होगा, ठीक है। अब देखते हैं हम आगे के टॉपिक। देखिए इस तरह की अगर जो संख्या दे रहे हैं, जैसे रिपीटर संख्या एक एक एक, बहुत ऐसे ढेर सारी दी हूँ, उसके बाद में इसका स्क्वायर पूछे तो क्या हो जाएगा, इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले कोई छोटी संख्या लेते हैं, जैसे हम ले रहे हैं ग्यारह, ठीक है। ग्यारह का स्क्वायर पूछा जाए तो कितना होता है, सब लोग जानते हैं एक सौ इक्कीस होता है, ठीक है। ग्यारह का वर्ग कितना होता है, एक सौ इक्कीस होता है, स्क्वायर एक सौ इक्कीस होता है, ठीक है। अगर जो हम पूछें एक सौ ग्यारह का स्क्वायर क्या होगा, तो इसको क्या करेंगे आप लोग, ऐसे दिया गया है। सबसे पहले क्या करेंगे, जितनी संख्याएं दी गई हैं वहीं से यहाँ से स्टार्ट करिए। एक लिखा गया तो एक कर दीजिए, उसके बाद में अगली संख्या कितनी दी गई, एक दी गई तो दो कर दीजिए, फिर उसके बाद में एक संख्या और दी गई तो तीन कर दीजिए, ठीक है। फिर यहीं तक जाइए, जितनी संख्याएं दी गई हैं तहाँ तक तब तक जाइए, एक दो तीन, ठीक है। उसके बाद में घटते हुए चला जाइए, दो एक, ठीक है। यानी कि ये हो जाएगा एक सौ ग्यारह का स्क्वायर, ठीक है। ये हो जाएगा ग्यारह का स्क्वायर, ग्यारह ग्रह में एक सौ इक्कीस तो होता ही है। उसके बाद में अगर जो एक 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 यानी कि ग्यारह कितना, एक सौ ग्यारह का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, बारह बत्तीस एक, ठीक है, इसका स्क्वायर हो जाएगा। इसी तरह से हम और कोई बड़ा एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे ले लेते हैं एक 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 एक, कितना सारा हो गया। उसके बाद में इसका स्क्वायर पूछें तो कितना हो जाएगा। अगर जो गुणा करके निकालना रहे तो बहुत टाइम लगेगा आपको, लेकिन से ये जो ट्रिक बता रहे हैं इसको फॉलो करेंगे तो आप लोग जल्दी से जल्द सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। कितना लिखा गया है, एक हो गया, उसके बाद में यहाँ कितना दिया गया, ये हो गया दो, इसके स्थान पे, इसके स्थान पे कितना तीन, इसके स्थान पे चार, इसके स्थान पे पाँच और इसके स्थान पे छः, ठीक है। छः पे पहुँच गए। उसके बाद में कम करते चले जाइए, ठीक है। कहाँ तक जाएंगे, एक तक, तो पाँच, उसके बाद में चार तीन दो एक, ठीक है। ये हो जाएगा कितना, कई बार छः बार जब एक दिया गया था तो उसका स्क्वायर किए हैं तो हमें इतना मिल जाएगा। आप लोग गुणा करके भी चेक कर सकते हैं इसको, ठीक है। आप लोग ये क्लास समझिए ध्यान से। अगर जो समझ में आ गया है जितने हमने बताया तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसके बाद में देखिए, अगर जो इस तरह से संख्या दिए गए हो, जैसे तैंतीस दिया गया हो, कितना तीन सौ तैंतीस, ठीक है, तो इसका स्क्वायर कितना हो जाएगा, इसको भी हम ट्रिक से देखेंगे। जैसे लिखा जाता है कहीं पर, ठीक है, तैंतीस लिखा गया हो या फिर बाईस लिखा गया हो, इसको क्या लिख सकते हैं हम लोग, आप बताइए। दो गुणे ग्यारह लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं ना। तैंतीस को क्या लिख सकते हैं, तीन गुणे, एक मिनट रुकिए, तीन गुणे ग्यारह लिख सकते हैं, ठीक है ना। ये तैंतीस को लिख सकते हैं, ये बाईस को लिख सकते हैं। इतनी बात तो आप लोग एकदम बढ़िया समझते होंगे कि किसको क्या लिखा जा सकता है दहाई और इकाई के टर्म में, ठीक है। तो देखिए क्या हो जाएगा यहाँ पर, अगर जो हम ग्यारह का स्क्वायर पूछें तो कितना हो जाएगा, ग्यारह ग्रही कितना होता है एक सौ इक्कीस, और उस टर्म में नहीं आता तो कल यहाँ एक लिख दीजिए, उसके बाद में एक संख्या और जाना तो दो लिख दीजिए, फिर उसके बाद में दो से कम होते जाइए एक हो जाएगा, उसके बाद में यहाँ तीन लिखा गया तो तीन कर दीजिए, इसका गुणा कर दीजिए तीन का जो बच रहा है तो क्या हो जाएगा, तीन एक तीन, तीन दूना छः, उसके बाद में तीन एक तीन, यानी कि तीन सौ तिरसठ जो हो जाएगा तैंतीस का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह बाईस का भी कर सकते हैं, दो गुणे कितना हो जाएगा एक दो एक, उसके बाद में कितना हो जाएगा दो एक दो, दो दूना चार, दो एक दो, ठीक है। ये तो छोटी संख्या होगी जिसको आप लोग सॉल्व कर लिए, ठीक है। अब हम क्या देखते हैं बड़ी और संख्या इससे, ठीक है। अब देखते हैं, देखिए इधर जैसे दिया गया है तैंतीस, तो तैंतीस को क्या तीन सौ तैंतीस दिया गया है तो कितना इसको लिख सकते हैं तीन गुणे एक सौ ग्यारह, इसको लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, आप लोग गुणा करके देख लीजिए, यही आएगा ना। अब इसको क्या कर सकते हैं हम, तीन को ऐसे रहने दीजिए, एक सौ ग्यारह का स्क्वायर अभी हम पीछे किए हैं तो कितना आया था एक दो तीन, ठीक है, एक हो गया इसके स्थान पे, इसके स्थान पे दो, इसके स्थान पे तीन, फिर घटते हुए चला जाइए दो एक, ठीक है। उसके बाद में इसी में तीन से गुणा कर दीजिए तो कितना हो जाएगा तीन एक तीन, उसके बाद में तीन दूना है छः, ठीक है, यहाँ रहेगा छः, उसके बाद में कितना हो जाएगा तीन त्रिका नौ, उसके बाद में तीन दूना है छः, उसके बाद में तीन एक तीन, ठीक है, यानी कि तीन सौ तैंतीस का स्क्वायर करेंगे तो ये संख्या आएगी, ठीक है। इस तरह से आप लोग कोई और बड़ी संख्या ले सकते हैं, जैसे चार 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 दिया गया हो या फिर दो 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 दो, इस तरह से बहुत सारी संख्याएं दी गई हो तो उसका स्क्वायर भी इसी फार्मूले पर कर सकते हैं आराम से, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं आगे के क्वेश्चन जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। जिस तरह से आप आगे क्लास में बढ़ते जाएंगे जो क्वेश्चन होंगे और महत्वपूर्ण ही आपको मिलेंगे, ठीक है। जैसे दिया गया है नौ सौ निन्यानवे, ठीक है, तो नौ सौ निन्यानवे का करेंगे तो क्या हो जाएगा, अगर जो पहले जो हम ट्रिक बताए हैं उस पर सॉल्व करेंगे तो उस पर ज़्यादा टाइम लग जाएगा, लेकिन इसे ट्रिक बताने का क्या मतलब, आप लोग तुरंत सॉल्व कर लें, ठीक है। वो ट्रिक लगाएंगे तो पहले लिखेंगे कितना, एक दो तीन, उसके बाद में कितना हो जाएगा, सबसे पहला काम ये नहीं रहेगा, सबसे पहला काम रहेगा आप लोग का, लिखेंगे इसको, इसको क्या, नौ गुणे एक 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 यानी कि एक सौ ग्यारह, ठीक है। उसके बाद में एक सौ ग्यारह का क्या लिखेंगे, इस तरह से लिखेंगे, उसके बाद में नौ से गुणा करेंगे इसमें, ठीक है। नौ से गुणा करेंगे तो कहीं शेष आएगा, उसके बाद में नौ दूना अट्ठारह, उसके बाद नौ त्रिक सत्ताईस, गुणा जोड़ घटाना करना रहेगा तो बहुत लंबा प्रोसेस जाएगा। तो इसका को दूर करने के लिए क्या करेंगे हम, दूसरा ट्रिक एक बहुत ही आसान सा इसको लगाएंगे, ठीक है। जैसे पहले कोई छोटी संख्या ले लेते हैं, कितना ले लें, जैसे निन्यानवे, ठीक है। ये नौ से शुरुआत और नौ से ख़त्म होने वाली संख्या इस तरह से दिया रहेगा, नौ नौ रिपीट हो रहे हैं तब उसके लिए एक कंडीशन फॉलो करेगा, चाहे जितनी लंबी संख्या रहे, नौ के टर्म में रहे बस, ठीक है। इसका स्क्वायर पूछा गया है, इसका स्क्वायर क्या होगा यही हमें ज्ञात करना है, ठीक है। तो सबसे पहला क्या काम करेंगे हम, इसमें से एक घटा देंगे, इसमें से जब एक घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, निन्यानवे में से एक घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, अंठानवे। इतना तो आप लोग को आता होगा, अट्ठानवे आएगा, ठीक है। तो ये अट्ठानवे जो लिखा गया है इसको यहीं पर लिख दीजिए कहीं पर, ठीक है। इसको याद रखिएगा कि कहीं लिखें भूलें नहीं है, ठीक है। जब आप लोग ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो इसको लिखना भी नहीं पड़ेगा, आप लोग मन में ही कर सकते हैं, ठीक है। ज़्यादा क्वेश्चन का जब प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। यहाँ कितना लिखा गया है निन्यानवे और यहाँ लिखा गया है अट्ठानवे, तो जब निन्यानवे से में अट्ठानवे घटाएंगे एक हो जाएगा और यहाँ घटाएंगे तो कितना हो जाएगा जीरो, ठीक है। अब जो ये संख्या मिला जीरो, ठीक है, कितना लिखा है जीरो एक, तो जीरो एक को क्या करिए यहाँ पर ले जाइए, ठीक है, ऐसे लिख दीजिए जीरो और एक, यानी कि निन्यानवे का जब स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा नौ आठ जीरो एक, ठीक है, ये इसका स्क्वायर हो जाएगा। इसी प्रकार से और संख्या हम लेकर के देख सकते हैं, जैसे देख लीजिए यही दिया गया था, क्या दिया गया था नौ सौ निन्यानवे, इसका स्क्वायर पूछा गया था, तो इसका स्क्वायर भी हम अभी ज्ञात कर लेते हैं। कहाँ से कौन था, ये पार्ट यहाँ था ना, जैसे भी हो आप लोग समझ लीजिएगा पहले से, ठीक है। जब निन्यानवे का स्क्वायर किए हैं तो ये वाली संख्या मिली हमें। अब हम निकालते हैं नौ सौ निन्यानवे का स्क्वायर, तो ये कैसे सॉल्व होगा देखिए। सबसे पहले क्या करेंगे आप लोग, इसमें से एक घटा देंगे तो इसमें से एक घटाएंगे कितना हो जाएगा नौ सौ अंठानवे, ठीक है। नौ सौ अट्ठानवे आप कहीं लिख दे लीजिए, यहाँ लिख दे रहे हैं हम नौ सौ अट्ठानवे, ठीक है। अब इसमें से एक जब इसको घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर घटेगा एक, उसके बाद जीरो जीरो, ठीक है। तो ये वाली जो संख्या मिली है इसको इसके पीछे आकर ऐसे ला करके रख दीजिए, ठीक है। यानी कि जब नौ सौ निन्यानवे का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, निन्यानवे आठ सौ एक, ठीक है। इस तरह से इसका स्क्वायर भी निकाल सकते हैं। आपके लिए हम एक क्वेश्चन दे रहे हैं जिसको आप लोग कमेंट करके इसको भी बताएंगे। दूसरा क्वेश्चन, एक क्वेश्चन पहले बताए थे, एक क्वेश्चन यहाँ पर, ठीक है। इसका आंसर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जैसे लिख दे रहे हैं हम कितना, चार बार दे, लिख दे रहे हैं, नौ, एक बार, दो बार, तीन बार और चार बार, ठीक है। दो होमवर्क मैं आपको दे रहा हूँ, ये दोनों होमवर्क आप लोग अगर जो पूरा करेंगे तो अगली क्लास बहुत जल्द लेकर आऊँगा, अगर जो नहीं करेंगे तो फिर मैं ऐसे दो दिन बाद ही लाऊंगा, ठीक है। सब बच्चे करेंगे जितने लोग हैं, और कम से कम अपने दोस्तों के पास शेयर करिए, क्योंकि ये बैच आपको फ्री मिल रहा है। आप लोग कहीं भी देखेंगे, चाहे जिस भी यूट्यूब पर चले जाइए या एप्लीकेशन पर चले जाइए, जो पढ़ाते हैं वहाँ देखेंगे आप लोग को क्या कि एक ही साथ में नवोदय, सैनिक स्कूल सब क्लासेज एक ही साथ में डाल देते हैं। लेकिन से हम क्या कर रहे हैं, फ्री में चला रहे हैं, फिर भी आप लोग के लिए एक सेपरेट वीडियो बना रहे हैं कि जिसमें केवल सैनिक सैनिक स्कूल के लिए है तो सैनिक स्कूल के लिए रहेगा, नवोदय के लिए रहेगा तो नवोदय के लिए, और CHS के लिए ये बैच चल रहा है जो है उड़ान बैच, इसमें केवल CHS का पढ़ाया जा रहा है। तो आप लोग इसको अपने दोस्तों के पास शेयर करिए, वो भी पढ़ें लिखें, इतना तो आप लोग कर ही सकते हैं। आप लोगों ने बहुत सारे वीडियो देखा होगा जिसमें लिखा होगा, थंबनेल देखते होंगे, उसमें लिखा होगा नवोदय, उसके बाद में सैनिक स्कूल, उसके बाद में CHS, सब का एक साथ में चलता है। वो पेड क्लास भी होता होगा। आप लोगों ने अगर अपने दोस्तों से पूछा भी होगा, जानते भी होंगे, लेकिन हम लोग क्या कर रहे हैं, अलग अलग सबका क्लासेस चला रहे हैं। ये कितना हो गया, आप लोग नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे का स्क्वायर करके ट्रिक के साथ में बताएंगे, गुणा करके कोई नहीं बताएगा, ट्रिक से निकाल कर तब बताएंगे आप लोग, ठीक है। और पिछले क्लास में मैंने कहा था एक क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए कोई बच्चा भी नहीं सॉल्व किया है उसको, ठीक है। क्वेश्चन सॉल्व करना, उसके बाद में एक कमेंट करना कि क्लास कैसा लगा आप लोग को। इसके बाद देखते हैं हम आगे के क्वेश्चन। देखिए ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। इस तरह के भी क्वेश्चन एग्जाम के आते रहते हैं, अगर जो नहीं भी आते हैं तो इस तरह के क्वेश्चन का आप लोग को जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। क्योंकि यहाँ नहीं आएगा तो आगे के एग्जाम देंगे तो वहाँ भी आपके एग्जाम में आ सकता है। देखिए जब इस तरह के क्वेश्चन दिए रहेंगे तो इसको हम क्या करेंगे, ट्रिक से सॉल्व करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम ट्रिक देख लेते हैं, उसके बाद में जैसे इस तरह से अगर जो संख्या दी गई हो, पिछले क्लास में हम क्या देखे थे, इस तरह से संख्या दी रहती थी, उसके बाद में डॉट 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 करके इनफाइनाइट तक लेकर जाता था, उसके बाद में पूछता था प्रश्नवाचक के चिन्ह पर इसका मान क्या होगा। लेकिन से यहाँ देखिए यहीं तक गया, उसके बाद में यहाँ पर समाप्त हो गया। तो इस तरह के जब क्वेश्चन दिए रहेंगे तो उसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, इसका भी एक फार्मूला है, ट्रिक है, ठीक है। तो ट्रिक क्या होता है या फार्मूला क्या होता है, यक्स, ठीक से यक्स के स्थान पे क्या हो जाएगा, ये जो दी गई संख्या, ठीक है, के घात में कितना हो जाएगा टू, उसके बाद में इसका स्क्वायर, इसके घात में एन माइनस वन अपान दो के घात में एन, ठीक है, ये इसका फार्मूला होता है, ठीक है। जहाँ यक्स क्या दिया गया है, ये संख्या है, ठीक है, अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ जो दो दिया गया है इससे कंफ्यूज मत होइएगा, इस तरह से हम और क्वेश्चन भी एग्जाम्पल ले रहे हैं ताकि एकदम बढ़िया से आप लोगों को समझ में आ जाए। चलिए पहले इसको सॉल्व करते हैं, उसके बाद में आगे की एग्जाम्पल भी ले लेंगे। ठीक है, जैसे कितना दिया गया है, एक्स के स्थान पे हम बताएं क्या रहेगा, दो रहेगा, तो ठीक है, तो यहाँ लिख दीजिए दो। उसके बाद में इसके घात में देखिए लिखा गया दो के घात में एन, यानी कि दो यहाँ लिख दीजिए। उसके बाद में इसके घात में कितना दिया गया है, एक दो तीन चार दिया गया, तो इसके घात में कर दीजिए चार। उसके बाद में सब में से माइनस एक, उसके बाद में बटे में कितना हो जाएगा, दो के घात में चार। ठीक है, चार कौन सा हो जाएगा, एक दो तीन चार काउंट करने पे आया है। ठीक है, अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो जो आएगा वही हम लोग का आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ कितना हो जाएगा, देखिए ऐसे होगा, दो के घात में कितना रहेगा, ये दो हो गया, बड़ा हो गया, उसके बाद में इसके ऊपर कितना हो जाएगा, देखिए दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह। ठीक है, सोलह माइनस एक बटे सोलह। ठीक है, यहाँ माइनस का चिन्ह है। ठीक है, तब सोलह में से जब घटाएंगे इसको तो कितना हो जाएगा पंद्रह, यानी कि दो के घात में कितना हो जाएगा पंद्रह बटे सोलह। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा जो इस तरह से दिया रहेगा इक्वेशन तब। ठीक है, इसके अलावा हम और एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे देख लीजिए, हम्म, इधर देख लीजिए, उधर तो वाइट पेज लगाया गया है, पता नहीं क्यों, यहीं देख लेते हैं हम लोग, जिसे दिया गया है इस तरह से पाँच, उसके बाद में फिर से पाँच, उसके बाद में पाँच। ठीक है, तो इसका फार्मूला जो दिया गया है ऊपर उसी फार्मूले पर हम सॉल्व करेंगे। फार्मूला फिर से लिख दें, हाँ लिख दे रहे हैं ताकि आप लोग का प्रैक्टिस होता रहे, याद भी होता रहे। ठीक है, फार्मूला क्या होता है, यक्स उसके घात में क्या होगा, दो के घात में एन माइनस वन बटे दो के घात में एन। ठीक है, जहाँ यक्स क्या है, जो ये संख्या दी रहेगी इसका मान हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा पाँच। ठीक है, उसके बाद में इस तरह से लाइन खींची गई, लाइन खींच लीजिए। उसके बाद में दो के घात में एन है, यानी यानी कि कितनी संख्याएं दी गई, एक दो तीन दिया गया, तो इसके घात में तीन, उसके बाद में माइनस में वन बटे कितना हो जाएगा, दो के घात में तीन। ठीक है, जब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा देख लीजिए, पाँच के घात में दो दूना चार दूना आठ माइनस एक बटे आठ। ठीक है, जब इसको सॉल्व करेंगे तो जो आएगा वही हो जाएगा हम लोग का आंसर। फार्मूला हम इधर कर दे रहे हैं, आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा। कितना हो जाएगा, पाँच के घात में कितना हो जाएगा, सात बटे आठ, ये हो जाएगा आंसर। ठीक है, तो आज की क्लास में बातें इतना ही रहने देते हैं, आगे क्लास में और भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन करेंगे और ट्रिक को भी देखेंगे।
क्लास कैसी लगी ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा आपको कोई डाउट है तो भी पूछिए और अपने बुक से क्वेश्चन लगाते रहिए। जो क्वेश्चन नहीं आता आप टेलीग्राम पे भेजिए, जो विद्यार्थी सॉल्व कर सकते हैं तो करेंगे, नहीं तो हम संडे को क्या करेंगे, उसका एक लाइव क्लास लेकर आएंगे जिसमें आपको सारे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, जितने भी क्वेश्चन आपके आते हैं उतने। लेकिन से कब होगा, ये संडे को होगा। संडे से पहले कोई बच्चा सॉल्व कर देता तो ठीक है, नहीं सॉल्व करता तो हम क्या करेंगे, संडे को क्लास लेकर आएंगे। कंडीशन क्या है, कम से कम पाँच छः से सा, सात सवाल होना चाहिए, ठीक है। इससे कम रहेगा तो मैंने क्लास लेकर नहीं आऊँगा, अगले हफ्ते आएगा उसका क्लास। और टेलीग्राम सब लोग ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि देखिए नोटिफिकेशन जो होता है यूट्यूब केवल तीन वीडियो का स्टार्टिंग में जब तीन वीडियो डालेंगे तो उसका नोटिफिकेशन बस जाएगा, ठीक है। सुबह जैसे एक वीडियो पब्लिक हो गई, उसके बाद में दूसरा हुआ, उसके बाद में तीसरा, तीन तीन वीडियो जब पब्लिक हो गए तो इसका क्या होगा, आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा जिसके साथ में आप आ सकते हैं। उसके बाद में नोटिफिकेशन नहीं जाएगा, तो इसके लिए आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। जैसे आप वहाँ पर हम जब वीडियो डाला जाएगा तो आपके पास पहुँच जाएगा, ठीक है। टेलीग्राम ज्वाइन करे रहेंगे तो, अगर जो नहीं ज्वाइन करेंगे तो पता ही नहीं चलेगा कि वीडियो कब आया कब नहीं आया, ठीक है। अभी तो कम वीडियो पड़ रही है इसलिए आपका नोटिफिकेशन आप तक तो पहुंचता ही रहे होगा, लेकिन से जैसे दो चार दिन में क्लासेज सब पढ़ने वाली हैं, ठीक है। इधर कुछ काम है तो उसको जैसे ख़त्म कर देते हैं, पढ़ने लगेंगी सब क्लासेज, ठीक है। कल आप लोग का जीके का क्लास पहली क्लास आ रही है तो उसको बढ़िया से देखिएगा, अगर जो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के पास भी शेयर करिएगा। आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.